नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं। बिहार NDA में मचा घमासान अब लगातार और बढ़ता जा रहा है। एक तरफ बड़ा भाई बीजेपी है तो वहीं दूसरी तरफ छोटे भाई जेडीयू की तरफ से भी बयानबाजी जारी है। आपको बता दें कि दोनों पार्टियों के नेताओं की ओर से शब्दबान छोड़े जा रहे हैं। शब्दबान इतने तीखे हैं कि दोनों पार्टियों में अब विरोधाभास भी दिख रहा है। आपको बता दें कि जिस प्रकार से सम्राट अशोक का मुद्दा बढ़ते बढ़ते शराबबंदी तक पहुंच गया और उसके बाद जदयू के प्रवक्ताओं ने बीजेपी को नसीहत दे दी कि आपको सोच समझ कर बात करनी चाहिए, बोलना चाहिए, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी की ओर से बीजेपी के मंत्री भी रणभूमि में कूद गए और जदयू को उनकी औकात तक बताने की बात कह दी। अब आपको बताते हैं कि किस प्रकार से बिहार NDA में मचे घमासान के बाद RJD अब मजे ले रही है। इस नूरा कुश्ती के दौर में RJD खूब खुश है और यह बयान दे दिया है कि यह महीना NDA को भारी पड़ने वाला है और आने वाले समय में सरकार गिरने वाली है और एक बार फिर से नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav सत्ता के शीर्ष पर होंगे, अर्थात मुख्यमंत्री का ताज उनकी सर पर होगा। देखिए हमारी ये रिपोर्ट। पिछले एक हफ्ते के अंदर बिहार की सियासत खासी गर्म हो गई है। राज्य और केंद्र की सरकार में शामिल दो प्रमुख दलों भाजपा और जदयू के नेता एक दूसरे पर तीखे शब्दबान छोड़ रहे हैं। शराबबंदी पर दोनों दलों के स्टैंड में फर्क अब साफ नजर आने लगा है। सम्राट अशोक के बहाने अलग ही खिचड़ी पक रही है। इधर उत्तर प्रदेश में जदयू ने भाजपा के खिलाफ चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही कई लोगों को लगने लगा है कि भाजपा और जदयू एक दूसरे से दूर होने का बहाना ढूंढने लगे हैं। इस बीच लालू यादव और tejashwi yadav की पार्टी ने दावा किया है कि बिहार की सरकार जल्द ही जाने वाली है। राजद के प्रवक्ता ने बताया है कि भाजपा और जदयू में अब शराबबंदी पर भी घमासान मच गया है। खरमास खत्म हुआ कि नहीं, खेल शुरू हो गया। जदयू और भाजपा के प्रवक्ता एक दूसरे के नेताओं को अपमानित कर रहे हैं। रगड़ा झगड़ा बता रहा है कि बिहार की सरकार जाने वाली है, यह महीना भारी पड़ेगा। शराबबंदी सफल करने की जिम्मेदारी जिनके पास है वे सत्ता के नशे में चूर होकर आपस में लड़ रहे हैं। सारी बीमारियों की एक ही दवाई है, सरकार की विदाई। नालंदा में जहरीली शराब पीने से मौत के मामले में राजद ने जदयू के साथ साथ भाजपा को भी जिम्मेदार ठहराया है। राजद के प्रदेश प्रवक्ताओं की ओर से यह कहा गया है कि एक व्यक्ति की जीत से बेवजह होने वाली मौतों का का जिम्मेवार कौन है, इसके लिए राज्य सरकार में शामिल दोनों बड़े दल समान रूप से जिम्मेदार हैं। RJD ने यह साफ कह दिया है कि बिहार में सभी बीमारियों की एक ही दवाई है जो कि सरकार की विदाई है। साफ हो गया है कि बिहार NDA में उठे घमासान के बाद अब RJD फुल फॉर्म में है, पूरे मूड में है कि अब किसी भी तरीके से मौके का फायदा उठा दिया जाए और सत्ता के शीर्ष पर काबिज होने का यही सही मौका उन्हें दिख रहा है। RJD प्रवक्ताओं की ओर से यह कह दिया गया है कि यह महीना बेहद भारी रहने वाला है, आने वाले कुछ समय में यह सरकार गिर जाएगी। जिस प्रकार से भाजपा केंद्र में भी जदयू का साथ चाहती है, सहयोगी रहती है दोनों पार्टियां, चाहे वो भाजपा ही क्यों ना हो और जदयू क्यों ना हो, दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत पड़ती है। मगर अब तल्खी लगातार बढ़ते जा रही है। एक तरफ जहां जदयू ने यह ऐलान कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में सीएम योगी के खिलाफ वह उतरने वाले हैं, चुनाव में वह अकेले रहेंगे, क्योंकि सीट शेयरिंग को लेकर भी भाजपा ने जदयू से कोई भी बात नहीं की और इससे साफ हो गया कि अब जदयू के रास्ते अलग हैं और भाजपा भी अब अपने मूड पर बनी हुई है। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।